नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। हम सब जान ही रहे हैं कि दो हज़ार इक्कीस में एक बड़ा विवाद हमारे देश में आया था और आर्टिकल इक्कीस का उल्लंघन बताया गया था, आर्टिकल उन्नीस वन ए का उल्लंघन बताया गया था। The wire ने एक स्टोरी बनाई थी और the wire की स्टोरी के बाद हमारे देश में जितने कम्युनिस्ट चैनल हैं, जितनी कम्युनिस्ट मीडिया है और कांग्रेसी मीडिया, इसने इस बात को तूल पकड़ा दिया कि भारत सरकार ये जो ऑपरेशन लोटस है, ऑपरेशन लोटस चलाने के लिए सबके फ़ोन कॉल रिकॉर्ड करती है और फ़ोनों में पेगासस नाम का एक वायरस छोड़ के रखा है और पेगासस वायरस हमारे एक एक गतिविधि का भारत सरकार को इन्फॉर्मेशन देती है। इस पर उन्होंने लगातार बड़े भारी भारी तर्क भी दिए थे और उन तर्कों में लगातार ये बात कही गई कि भारत सरकार आ, कानून का उल्लंघन कर रही है। बेस कहाँ से आया था? बेस आया था एक एन एस ओ कंपनी ने वेरियस गवर्नमेंट्स को वो सॉफ्टवेयर बेचते हैं ऐसा कहा और ये कहा कि ये स्पाईवेयर है, ये बहुत अच्छी क्वालिटी का है। भारत में चालीस इंडियन जर्नलिस्टों के नाम बताए गए थे, पॉलिटिशियंस के नाम बताए गए थे। उन पॉलिटिशियंस में महामहिम राहुल गांधी का नाम भी शामिल था। अब राहुल विंची का नाम आ जाए और बवाल ना हो। दूसरा प्रशांत किशोर का नाम बताया गया, इलेक्शन कमीशन का नाम बताया गया और इस प्रकार से कम्युनिस्ट जो देश में बहुत कुछ गड़बड़, जिनकी दाढ़ी में तिनका, हम लोग कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका, जिनको अपनी अपनी दाढ़ी में तिनका लगा और इस खबर से विचलित हुए और उनको लगा कि अब तो सारा खेल हमारा पकड़कर सामने भारत सरकार के आ गया है। तो इन्होंने क्या किया कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन डाली और सुप्रीम कोर्ट से कहा कि भाई भारत सरकार ये सब गलत कर रही है, भारत सरकार इस पर बयान दे। भारत सरकार ने लगातार कहा था कि हम ऐसा कोई सॉफ्टवेयर इस्तेमाल नहीं करते। भारत सरकार ने कहा कि हम क्या इस्तेमाल करते हैं, सिक्योरिटी थ्रेट्स को कैसे काउंटर करते हैं, ये भी नहीं बताया जा सकता। अब इस बात को जैसे ही भारत सरकार ने ये कहा कि हम सिक्योरिटी कैसे करते हैं और कैसे हम हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियां काम करती हैं, ये सार्वजनिक मंच पे नहीं कहा जा सकता, ये सुप्रीम कोर्ट को भी नहीं बताया जा सकता। अब इस बात को लेकर तो और बवाल होना ही था। क्यों? क्योंकि जैसे ही भारत सरकार ये कहेगी कि हम बता नहीं सकते तो मन में चोरों के मन में चोर आना स्वाभाविक है। मेरे से कहता कि आपका आपका फ़ोन जो है वो हम टैप कर रहे हैं तो हम कहे भैया एक बार नहीं तीन बार कर लो। वो कहे कि हम आपकी रैकी कर रहे हैं, हम कहे भैया और कर लो। या देश का जो सम्भ्रांत नागरिक है, जिसके मन में किसी प्रकार का चोर नहीं है, जो देश के लिए कुछ गलत नहीं सोचता, देश राष्ट्र हित में काम करता है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस में कुछ गड़बड़ नहीं करता है, उसको क्या ई डी, क्या सी बी आई और क्या ये पेगासस सॉफ्टवेयर या इसका भी कोई बाप, क्या फ़र्क पड़ता है। हालांकि बात यहाँ भी भी आती है कि पेगासस सॉफ्टवेयर जिस जिस लेवल पर ये क्लेम किया गया उससे तो बहुत बड़े बड़े स्तर पर हमारे यहाँ ऑलरेडी सब कुछ होता है। जैसे आप एंड्रॉयड की बात करते हैं तो एंड्रॉयड फ़ोन आपका खो जाए, खोने पर आपको वो ट्रैक करके बता देता है। आप अपने ही किसी दूसरे मोबाइल से ट्रैक कर सकते हैं कि आपका मोबाइल कहाँ पर गया है। आप उस फ़ोन से फ़ोटो खींचते हैं तो गूगल आपको महीने दो महीने में अपडेट कर देता है, इस तारीख को आप वहाँ गए थे, इस तारीख को आप वहाँ पर गए थे। इसकी रिपोर्टें हमारे फ़ोन पर आती हैं और हमारे द्वारा खींची गई फ़ोटोज़ हमने अपने कैमरे से खींची, वो फ़ोटो गूगल ले लेता है और गूगल लेकर हमको दे देता है। आप सोचिए, ये साल भर का डेटा भी गूगल आपको देता है बिना आप आपके बताए कि आपकी लोकेशन साल में कहाँ थी और आप साल में कितने दिन कहाँ पर रहे। अब बताइए, आपका इससे बड़ा कुछ और हो सकता है कि आपके फ़ोन की फ़ोटोग्राफ्स निकाल कर आपको ही वो मेल कर दे रहा है, आपको ही बताए दे रहा है। और मज़े की बात यह है कि एंड्रॉयड बिना जीमेल अकाउंट बनाए बनाया नहीं जा सकता, खोला नहीं जा सकता। तो आप जीमेल अकाउंट उसमें अटैच करेंगे ही करेंगे, फ़ोन नंबर आप उस पर अटैच करेंगे ही करेंगे। तो एंड्रॉयड फ़ोन आपके पास है का मतलब है आपका सब कुछ लुट पिट चुका है, अब आपका कुछ बाकी नहीं रहा। हाँ, ये ज़रूर बात है कि वो अमेरिकन सरकार के पास है, भारत सरकार के पास नहीं। तो इतनी तसल्ली लोगों को हो सकती है जिनके मन में चोर है कि भैया हमारी डिटेल भारत सरकार के पास नहीं है, अगर अमेरिकन सरकार के पास है तो वो तो अपने दोस्त हो सकते हैं, वो तो अपने लिए कभी सहायक भी हो सकते हैं। भारत सरकार के पास होगी तो हो सकता है कोई एजेंसी यूज़ मिसयूज़ और बहुत कुछ गड़बड़ कर ले। तो उनको ये तसल्ली रहती है कि वो फ़ोन इस्तेमाल करते हैं, वो फ़ोन चाहे कुछ भी उनकी जासूसी कर रहा हो उससे उन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। भारत सरकार के पास डिटेल नहीं होनी चाहिए, ना आधार कार्ड भारत सरकार के पास होना चाहिए, ना फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन की जानकारी भारत सरकार के पास होनी चाहिए, ना ही हमारे द्वारा की गई गलत गतिविधियों की जानकारी भारत सरकार के पास होनी चाहिए, ना ही हमारे धन का इधर से उधर घूमना भारत सरकार के पास होना चाहिए, और ना ही देश में गड़बड़ करने के लिए जो षड्यंत्र रचे जाते हैं उन षड्यंत्रों की जानकारी भारत सरकार के पास होनी चाहिए। अगर भारत सरकार के पास होगी तो वो एक्शन ले लेगी। ये लोगों को तसल्ली रहती है। इसीलिए पेगासस का मामला ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने आ गया और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में ने भी उस समय कहा था कि भाई ये तो बहुत खतरनाक बात है, ये तो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव बात है, अगर ऐसा कोई सॉफ्टवेयर भारत सरकार इस्तेमाल करती है या इंटेलिजेंस एजेंसियां इस्तेमाल करती हैं जो कुछ बड़े पॉलिटिशियंस, ब्यूरोक्रेट्स या जजेस के अकाउंट में लगा दिया जाता है, जजेस के फ़ोन पर धोखे धीरे से भेज दिया जाता है और वो फ़ोन पूरा हैक कर लेता है, जिससे कि सारी जानकारी सरकार के पास पहुंच जाती है। ये तो बड़ी ख़राब बात है। ऑनरेबल जस्टिस रमना उस समय चीफ जस्टिस उस समय भी थे, उन्होंने इस बात को लेकर एक भारत सरकार को नोटिस किया था। भारत सरकार उसमें प्रेजेंट हुई थी, तो भारत सरकार ने कहा कि भाई आपको ऐसा लगता है तो हम एक इंडिपेंडेंट कमेटी बना देते हैं, वो कमेटी टेक्निकल कमेटी इस पर जांच कर लेगी। लेकिन भारत सरकार टेक्निकल कमेटी बना लेगी इस पर तो कोई एग्री नहीं हुआ। हाँ, ये ज़रूर कहा गया कि एक इंडिपेंडेंट जज की अध्यक्षता में एक काम करते हैं कि कुछ टेक्निकल लोगों को मिलाकर इस पर एक जांच बिठा देते हैं। अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में इस पर एक expert panel honourable justice R V Ravindran की अध्यक्षता में बिठाया गया। इस पैनल ने एक उनतीस मोबाइल ऐसे जो नाम बताए गए थे, जिनके नाम the wire ने पब्लिश किए थे या जो नाम इस विषय पर बताए जा रहे थे कि ये बड़े लोग हैं, उनके मोबाइल जब्त करवा लिए। उनके मोबाइल इस कमेटी को दे दी गई। कमेटी ने टेक्निकल टीम और एक्सपर्ट्स को बिठा दिया और इन मोबाइल की पूरी अंतड़ियां निकालने की कोशिश करी कि भाई मोबाइल में अंदर क्या क्या है। मजे की बात है कि उसने सुप्रीम कोर्ट में बंद लिफाफे में अपनी रिपोर्ट लगाई। रिपोर्ट के तीन हिस्से बनाए गए और उन तीन हिस्सों में कहा गया, पहला हिस्सा है मालवेयर, यानी कि उसमें कोई कोई है क्या कुछ गड़बड़। दूसरा है पब्लिक रिसर्च मटेरियल, यानी कि इस विषय पर रिसर्च क्या की जा सकती है। तीसरा है कि प्राइवेट मोबाइल इंस्ट्रूमेंट से निकला क्या, यानी कि मैलवेयर की स्थिति क्या है, रिसर्च क्या है जो जो समाज में चलता है या जो टेक्निकल टीमों ने क्या निकाल के रखा, और तीसरा है जो मोबाइल उनतीस मोबाइल इन गणमान्य लोगों के जमा किए गए थे, इसमें अंदर क्या निकला। अब देखिए, अगर ये लोग ये एग्री कर जाते कि भारत सरकार इस पर एक पैनल बना लेगी और भारत सरकार वो पैनल बनाकर दूध का दूध पानी का पानी निकालेगी, तो फिर इनके उनतीस लोगों के जिनके नाम बताए गए हैं the wire के द्वारा, ये उनतीस लोगों के मोबाइलों से इतना मटेरियल मिल जाता कि मालूम पड़ा ये नई मुसीबत में पड़ जाते। इसलिए ये कोई भी एग्री नहीं हुआ कि सरकार इस पर कोई कमेटी बैठाए। ऑनरेबल जस्टिस रविंद्रन की अध्यक्षता में कमेटी बैठी। उन्होंने कहा उनतीस में से चौबीस मोबाइल ऐसे थे जो बिल्कुल क्लीन हैं, कोई उसमें समस्या नहीं, मोबाइल बिल्कुल ठीक है। पांच मोबाइल ऐसे हैं जिसमें कुछ मैलवेयर मिला है, यानी कि कोई उसमें स्पाईवेयर मिला है, कोई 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 हैकिंग सॉफ्टवेयर या कोई ऐसा गड़बड़ सॉफ्टवेयर मिला है। ये जो गड़बड़ सॉफ्टवेयर मिले हैं पांच, इनके विषय में भी ये नहीं बताया जा सकता कि ये ये पेगासस है कि नहीं है। यानी कि पांच उसके अंदर मैलिशियस सॉफ्टवेयर मिले हैं, मैलिशियस मालवेयर मिले हैं, या मैं कहूं कि कुछ बग्स मिले हैं, लेकिन उनमें भी ये नहीं कहा जा सकता, इनका कहना है कि ये पेगासस हैं या नहीं है।
हालांकि कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट से ये कहा कि भाई ये बंद लिफाफे की रिसर्च है, बंद लिफाफे की रिपोर्ट है, इसको सार्वजनिक नहीं किया जा सकता है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि इसके एक पार्ट को, जिसमें ये ये जो रिपोर्ट आई है, एक पार्ट को हम सार्वजनिक कर देंगे, बाकी दो पार्ट्स को सार्वजनिक नहीं किया जाए। सुप्रीम कोर्ट की website पर एक पार्ट सार्वजनिक होगा उसका। अब कौन सा पार्ट, मेरे ख्याल से मटेरियल जो प्राइवेट मोबाइल से निकाला गया है, या मेलवेयर कौन कौन से चल रहे हैं, या फिर पब्लिक रिसर्च मटेरियल क्या है, कोई एक पार्ट निकाल कर इसमें रखा जाएगा जो देश के काम आएगा, देश में आगे की पॉलिसी बनाएगा। अब जो कमेटी बैठी, कमेटी ने एक आरोप केंद्र सरकार पर लगाया कि भाई देखो, केंद्र सरकार ने इस पर हमारा बहुत सहयोग नहीं किया। अरे मोबाइल आपके पास थे, उनतीस मोबाइल आपके पास जमा थे, उनकी आपको रिसर्च करनी थी। उन उनतीस मोबाइलों का टेक्निकल टीम के द्वारा पूरा पोस्टमार्टम होना था। अगर पोस्टमार्टम किसी डॉक्टर को करना है, पोस्टमार्टम किसी टेक्निकल आदमी को उस मोबाइल का करना है, तो इसमें केंद्र सरकार क्या उनको सहयोग करे, ये मैं समझ नहीं पाया। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जैसा आपका रवैया यहाँ पर है, सॉलिसिटर जनरल से कहा, वैसे रवैया आपने इस कमेटी के साथ भी रखा हुआ, ये अच्छी बात नहीं है। इस बात को मैं स्वीकार कर सकता हूँ कि सरकारी काम तो हम सब जानते ही हैं किस प्रकार के होते हैं, लेकिन यहाँ पर दूध का दूध और पानी का पानी निकलकर सामने आया। डर जिनके मन में था उनको एक सुविधा जरूर हो गई, क्योंकि जो डर बैठा था कि क्या हमारे मोबाइल फ़ोन पर पेगासस नाम के सॉफ्टवेयर डालकर कुछ हैक किया जा रहा है, मेरी जानकारी सरकार को ली जा रही है जिससे हम फंस जाएंगे, तो उन लोगों को ये क्लैरिटी ज़रूर हो गई कि भैया ऐसा कुछ इनके इनके मोबाइल फ़ोनों पर नहीं था। और ये क्लैरिटी उनको इस कमेटी की रिपोर्ट के बाद अच्छी हो गई होगी, दिल में सुकून आया होगा। सरकार फंसी ना फंसी वो अलग बात है, केंद्र की सरकार के ऊपर पेगासस का आरोप लगा ना लगा वो अलग बात है, वो उसमें दोषी हैं कि नहीं हैं वो अलग बात है, लेकिन कम से कम ये गणमान्य लोग जो उनतीस लोग हैं, इनको तो अंदर से सुकून निश्चित रूप से मिला होगा कि कम से कम बच गए, सारी गतिविधियां सरकार के पास नहीं हैं, सरकार इस पर कोई हैकिंग नहीं कर रही है, अच्छी बात है। अब इन पांच जो मैलवेयर मिले हैं इनके विषय में भी मैं बता दूं, जैसे हमारा आप हमारा वो ऐप है जिसमें हम ऑनलाइन एजुकेशन लॉ की देते हैं, यू पी एस सी वगैरह की भी उसमें कुछ लेक्चर्स पड़े हुए हैं कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह के, और रिकॉर्ड हो रहे हैं, वो धीरे धीरे जा रहे हैं। उसको लोग डाउनलोड करते हैं, पेमेंट डालते हैं, पेमेंट डालकर उसको देखते हैं। देखते समय मन में निश्चित रूप से ये आ जाता है कि कुछ लोगों के मन में तो ये आ जाता है कि कुछ स्क्रीन रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर है, हम उसको रिकॉर्ड कर लें।
और हमारा जो ऐप है इसमें टेक्निकल टीम इतनी स्ट्रांग बैठती है कि जैसे ही कोई ऐसा मैलवेयर इस्तेमाल होता है या ऐसा कोई गतिविधि करने की कोशिश करता है, वो उसको ब्लॉक करके हमको हमारे हमारी टीम को मैसेज दे देता है कि देखिए इस व्यक्ति ने इस पर गलत तरीके से इस्तेमाल किया, इसको ब्लॉक कर दिया गया। अब उसका पेमेंट आ जाता है तो भी उसको ब्लॉक कर दिया जाता है। इनमें से बड़ी आबादी हमको संपर्क करती है, हमारी टीम को संपर्क करती है और उनसे ये कहती है कि साहब हमने तो कुछ किया नहीं, हमारा पेमेंट भी चला गया और हम ब्लॉक हो गए। अब हम उनसे पूछते हैं तो वो दुनिया भर की शपथ खाकर ये बात कहते हैं कि साहब ऐसा कुछ नहीं हुआ है। हालांकि उसमें कुछ पेमेंट जमा करवाकर और कुछ वो ऐसा करके उसको खुलवाया भी जा सकता है, मोबाइल भी चेक किया जाता है, तो मोबाइल में अगर कुछ नहीं निकलता है तो फिर उसको इधर दोबारा सब्सक्रिप्शन दिलवाया जाता है। ये सब काम हमारी टीमें करती रहती हैं। लेकिन मेरा मानना यह है कि जो लोग ईमानदारी से ये कह रहे हैं कि हमारे हमने कुछ नहीं किया है, उनके फ़ोन पर ऑटोमेटिकली मैलवेयर्स आ जाते हैं। तमाम तरह के ये जो ऐप हम इस्तेमाल करते हैं, तमाम तरह के जो गेमिंग सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हैं, बच्चे गेमिंग सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हैं जिनमें हम परमिशन देते चले जाते हैं, ये इनमें इनके माध्यम से जब इसको डाउनलोड कर रहे होते हैं तो इनके माध्यम से जिस समय हम परमिशन देते हैं तो वो कुछ मैलवेयर सॉफ्टवेयर भी आ जाते हैं जो कि हैकिंग करते हैं आपके मोबाइल की, और आपके मोबाइल को हैक करके आपके मोबाइल की सारी इन्फॉर्मेशंस अपने बॉस के पास, जिस साइट से भी वो आया हो, हुआ होता है, उसको प्रोवाइड करवाते हैं, जिसकी जानकारी यूज़र को भी नहीं होती है। ये मेरा अपना अनुभव अनुभव क्या है, लोगों को, मैं भारत के लोगों को या लॉ के स्टूडेंट जो हमारे होते हैं, मैं मानकर चलता हूं कि वो सच बोल रहे होंगे, वो उसमें झूठ नहीं बोल रहे। अगर वो झूठ नहीं बोल रहे हैं फिर भी जो हमारा सॉफ्टवेयर है वो ये कह रहा है कि नहीं, इस पर अटेम्प्ट किया गया है, अनयूजुअल या मैलिशियस सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किए गए हैं, तो मैं मानकर चलता हूं कि वो पीछे से हैक करने वाले जो सॉफ्टवेयर अपने आप ऑटोमेटिकली फ़ोन पर आ जाते हैं, वो इस पर हमारे ऐप पर भी अटेम्प्ट करते होंगे और हमारा ऐप उसको पकड़ लेता है, हमारी टेक्निकल टीम पकड़ लेती है कि ऐसा है। तो ये जो पांच मैलवेयर आए, उनतीस में से पांच मोबाइल्स पर हैं, ये चोरी वाले सॉफ्टवेयर हैं जो आपके फ़ोन की पूरी जानकारी कहीं ना कहीं किसी और को देते रहते हैं। यहाँ तक कि आपके फ़ोन पर इस्तेमाल होने वाली website, आपके फ़ोन पर Bank अकाउंट, और Bank अकाउंट के साथ साथ आपके फ़ोन पर जो पासवर्ड आता है और आप जो बैंकिंग करते हैं मोबाइल खोलकर, website बैंक की खोलकर, वो सारी की सारी कॉपी रिकॉर्ड करके किसी न किसी प्रकार से वहाँ पहुँचाता है। और फिर कभी-कभी अकाउंट पूरा खाली होता दिखाई देता है, कभी अकाउंट से पैसे जाते दिखाई देते हैं, सॉफ्टवेयर में आपका आपके जो आ, पासवर्ड आता है वो भी कहीं से हैक हो जाता है, आपकी जो क्रेडेंशियल्स हैं वो भी कहीं हैक हो जाते हैं Bank अकाउंट के। ये एक बड़ी समस्या हमारे देश में है। सबको ये कहा जाता है, मैं अपनी तरफ से सबको कहता हूँ कि ख़ासतौर से हमारे स्टूडेंट्स के मामले में कि आप अपने मोबाइल को बिल्कुल क्लीन रखिए, मोबाइल का इस्तेमाल उतना करिए जितना ज़रूरत है। ज़बरदस्ती के सॉफ्टवेयर डाउनलोड मत करिए, ज़बरदस्ती के सॉफ्टवेयरों के साथ मैलवेयर आते हैं जो आपको कभी भी कंगाल बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जिस में जिस प्रकार से इस मामला आया और सुप्रीम कोर्ट ने जिस प्रकार से आज उसको देखा और केंद्र की सरकार के ऊपर जो इल्ज़ाम लगे थे वो इल्ज़ाम अपने आप नेस्तनाबूत हो गए इस टेक्निकल कमेटी की रिपोर्ट के बाद। ये सबके लिए विन विन सिचुएशन है। केंद्र सरकार के ऊपर आरोप लगे थे, मोदी जी के ऊपर आरोप लगे थे कि ऑपरेशन लोटस चलाते हैं हमारे हैक करके, वो तो आ, मुक्त हो गए। दूसरा, जिनको लग रहा था कि हमारा मोबाइल हैक हो रहा है और मेरी सारी इन्फॉर्मेशन कहीं ना कहीं सरकार के पास जा रही है और हम जितनी गलत प्रकार की गतिविधियां देश में चला रहे हैं सरकार गिराने के लिए या देश को आ, किसी दूसरे रास्ते पर ले जाने के लिए, देश मोदी विरोध, देश विरोध तक पहुंच गया है और देश में कुछ गड़बड़ हो जाए ताकि मोदी जी के ऊपर इल्ज़ाम लग जाए, ये सब करने की जो हमारी गतिविधि है वो सब सरकार के पास नहीं पहुंच रही। इसलिए यहाँ पर दूध का दूध पानी का पानी हुआ, लेकिन सबके लिए विन विन सिचुएशन आई। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।